मैंनों तका गए हूँ भूंदों में धर्ते पानी पानी रे चलते पानी मैंनों तका गए हूँ भूंदों में धर्ते पानी पानी रे चलते पानी पानी ने चलते पानी आप मुझे पता चला है नौाबजादी नूर जहान आपके दर तस्रीफ ने गए मैंने सुचा आपका शुक्रिया अदा किया जाए शुक्रिया किस पर आपका उनका पूरा हग कैस करते तो मेरे दोस्की बेटी है जब चहें यहां सकती है अख्तर हमीन अब धनकोट के खजाने आप पर खुड़े नौाबसाब यह दूस्त है कि मैं दौाबजादा नहीं लेकि मेरे श्मार मुलक के बड़े संदकारों है हाँ जानता हूँ जानता हूँ मुझे याद है एक बार आपने एक फ्रक्री लगानी थी उसके लिए आपको हमारी जमीन चाहिए थी सादवा नहीं हो सकता हूँ वो वो जमीन मैं चाहता हूँ के अब आप वैसे ही लिए अर्बों की जमीन आप मुझे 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 देना चाहते है लौाबसाब खरियत तो है मुझे तो देनकोट से सिर्फ इतनी दिल्चस्पी है कि अपने दोस्त लौाबसाब के कतल की तफ्टिश कर आप देनकोट की खजाने आप पर केशर बने कर सकता हूँ मुझे देनकोट से सिर्फ इतनी दिल्चस्पी है कि अपने दोस्त लौाबसाब के कतल की तफ्टिश कर आप और कातलों को खंजाम तक पहुचाना है वे अप्तर अमीर तो भूल गया है वे दवाब सालत हयात के कातलों को वहीं को ने मारती में जी असर में दूर जहां के काम किसी दिश्मन में भारे है वनना ये कैसे हो सकता है मैं जिन्दा हूँ और शालत हयात के कातल भी जिन्दा हूँ कर से जब तफ्टिश होगी तो सहसाम नहीं आजागा कर ताहँ करें दो कर दो अगया जाए याज़ा में तक में मामलात को पॉलिस तक नहीं ले जाना जाती है आप में फिक्र हो जाएं, बहुत जल्द मेरी ही भेजी हुई कोई गोली कातिल को चार जाएगी मेरा ख्याल है कि हमें कुछ कानून का भी सहरा लेना चाहिए नहीं अंकल, ये धनकोट का वामना है और धनकोट के अपने ही कानून है मैं ये समझती हूँ कि बाबा के कतल के बाद नहीं धनकोट की हकीकी वारिस है मेरा हुक्म, मेरा फैसला ही कानून है अयास, ये मुहबबत पे क्या जब शेय है ना वो कैसे? मेरे जैसी पत्थर दिल लड़की का गल भी पिगल कर बहने लगा है तुम्हारी मुहबबत तुम भी तु मेरी रूम में उतर गई हो हम दोनों कितने खुशकिसमत है ना कि हमें अपनी अपनी मुहबबत मिल गई सिंदगी के मौसम कितने हसीन हो गई है मुझे हर चीज अच्छी लगने लगी है तुम्हारे साथ कुछ ऐसा ही आलम में मैं उतर पहाडों से उतर कर तुम्हारे लिए यहां मिदानों में आगया हूँ कुद्रत ने हमारी किसमत में लिख राखा था कि हमने मिलकर बहना है परना तुम दर्या की तरा कहीं बह रहे थे और मैंने देकी तरा यहां हाँ दर्या तो मैं पहले बिदा लेकिन तुम्हारे साथ मिलने के बाद तुम तो तेस दर्या आपकर हूँ इसलाम सरकार आँ यह वर अली सरकार वो मारे कुछ बंदे गाया कहा हुआ गाया सरकार मेंने उनके घरों से पता किया कुछ मालूम नहीं हो सका बर्स इसना पता चला है कि वो शहर गया है और उन्हेंने घरवालों को बताया कि अगर को पूछे तो बताना कि हम नुआब साब के काम जा रहें जावर अली तुमने एक लिस्ट बनाई थी नूर जहां के वफादारों के उस लिस्ट में यह कितने लोग शामिल है सिरकार इस लिस्ट में छे लोग शामिल है इसका मत्रब है कि तुम्हें सही अंदासर नहीं लगाया तुम ऐसे करो कि इनके घरों पर निगरानी को जैसे जैसे यह अपने घराएं इन्हें दबोश्ट देजाओ मगर वो रबनवास की वज़ा से हम बहुत बदनाम हो रहे हैं जावर अली सैफ लग और जो जो काम रबनवास के हैं वो सारे उसके सपूर्ट करता है मगर हजूर वो रबनवास हाँ उसके साथ वो ही सुलूक करो जो हमारी रवायत है जैसे बेतर से चार वेत प्रवाबा से बात करना चाहते हूं क्यों किस लिए पूछना चाहती हूं उसे कि आखिर क्यों वो हमारी जिंदगें बरबात करना चाहते हैं अई ने तुम्हें कोई जरूरत नहीं है उसे बात करने की जरूरत है आयाज मैं उन्हें बताना चाहती हूं कि आयाज और सोफिया अब एक दूसरे से जुदा नहीं हो सकते आखिर उन्हें कितनी दौरत और चाहिए सोफिया वो मेरे बाबर सही है बाब है मेरे मैं उनको किसी किसम का कोई दुख नहीं देना चाहता हूं अब इसमें क्या दुख है आयाज हर बाब अपनी उलाद में अपने किसी खायश की तक्मील चाहता है और मैं हर्गिस ये नहीं चाहूंगा कि मैं उनकी तवक्वाद पर पूरा ना उत्रूँ तो सफिया भी मुझ पर कुर्बान हो गई अंकल ये खुला मुहम्मद और रजिया है धन कोट से आये हैं और मेरे जानी सारे अब ये मेरे साथ ही रहेंगे ये नो जहां का ही गारा है आप लोगों कोई तकलिफ दिए होगे हाँ तो रजिया नवाब सीकंदर हायात ने तुम्हें क्यों कैद कर रखा था बीबी जी वो मुझ से मेरे शोहर के बारे में जानना चाहते थे तुम्हारे शोहर से क्या मसला है उने नवाब सालत हायात का जब गतल हुआ था तो वो उनके साथ था वो सक्मी हुआ था मरा नहीं था अब कहा है वो अब वो बिल्कुल ठीक है बेबी जी आप जब कहेंगे वो हाजर हो जाएगा मुझे पहले बार यकीन आया कि मेरे दोस्का कातल सिकंदर यार दिया कदा पुलस के तुला दीजा नहीं अंकल धनकोड के नवाब अपने मामलाद दूसरों पर नहीं जोड़ते नवाब सिकंदर हायात को मरना हो और मेरी ही बेज़ेवे किसे गोड़े जोटी मालकर धनकोड से हमारे साथ और भी जाने सारा है यहाँ आपकी इफाज़त के लिए ठीक है क्यों से दिने मालकर मैनो तक आगाए हो भूंदों में धरते पानी पानी रे चलते पानी पानी रे चलते पानी मैनो तक आगाए हो भूंदों में धरते पानी पानी रे चलते पानी पानी रे चलते पानी अकेली बैठी हो अब इसमत अलार सामी का है तो डॉक्टर के पास करें अट्टी करवाने हो अच्छा सुनो इक्राम मुझे तुम से एक बहुत जरूरी बात करनी है बोलो खरियत तो है मुम्किन है कि तुम्हे बसन ना है अब सिसे लिए डर रही है इतनी फॉर्मल क्यूं हो रही हो बोलो क्या बात है ये बताओ कि तुम्हारे और मेरे बीच में जो तालुक है उसे तुम क्या नाम दोगे अच्छा तो ये बात है अब तोस्ती का तुमने कभी मुझसे शादी करने का सोचा है हाँ सोचा भी है और नहीं भी सोचा और अगर मैं तुमसे कहूं ये मैं किसी और से शादी करना चाहती हूँ तो तुम्हे बुरा तो नहीं लगेगा तुम्हे बुरा लगेगा भी है और नहीं भी लगेगा क्या मतलब मतलब ये के अगर तुम किसी ऐसे इंसान से शादी करती हो जो अच्छा है तो अच्छा लगेगा अगर तुम करसी बुरे इंसान से शादी करती हो तो ये किन बुरा लगेगा अच्छा एक्राम मैंने इसमत अल्ला से शादी करने का फैसला कही है वाँ इससे बड़ी मेरी जिन्दगी की कोई जीत हो ही नहीं सकती क्या मतलब मैं समझी नहीं सेट जवाद की बेटी एक गरीब कानकुन से शादी करें तो इसका मतलब है कि मैंने तुम्हारे साथ अपना वक्त जाय नहीं किया मैंने तो मित्थे बदल दी वो कहते हैं न कि दुनिया में दो किसम के खानदान होते हैं अमीरो का खानदान आरब वारीबू का खानदान जिनकी अपस में शादी नहीं हो सकते हैं तो मुश्ट होने तो मुश्ट होने हाँ मैं खुश्ट अशची नहीं होने कि राई स्पून तो मुश्ट राई सकते हैं भीषन पुश्ट तो आप लोग अच्छी तरह से जानते है नूर जहां आओ एक लड़के के साथ धनकोट से फरार हो गई अधनकोट के बाते पर यह बत्तरी दाख है मैं चाहता हूं कि दूर जहां और उस लड़के को सदाए मौत दीजाएं आप लोगों को इसलिए उनाया है कि आप मेरे इस फैसले की तौसीख करें ताके रियास्ट के अवाम दूर जहां की मौत का मुझे जिर्फ इल्शाम ना दे जब तक हम दूर जहां बेटी से मिलने ही लेते हम इस फैसले की तौसीख नहीं कर ज़कते हैं हम नहीं चाते के नवाब सौलत हयात की बेटी का खून हमारी गर्दन पर आए और नवाब सौलत के चाने वाले क्या निसार हमें चुन चुन करना भाएं आप स्टेट के मालिक हैं और सौलत हयात के सके बाई हैं आप जो चाहें हुकम लगा सकते हैं ठीक है आप लोगों का यही प्रिश्वा है आप मार्ला चाहिए आप ने इन सर्दारों के इतनी हमीर क्यों दिया सकार हमारे आदमी जहौर पहुंच नहीं वाले चोटी मालकन दो चार दिन से जियादा नहीं रह सके हैं यह बगला तू नहीं समझता यवर अली तू जानता रहे ना बहुर में मुझे पर कातला ना हुला हुआ किस ने करवा रहा है वे नूर जहां के चांत सब्सक्राइब इसलिए यवर अली अब हर मामुलात में हमें बड़ा सोच समझ कर समझ कर चलना होगा हुआ तुम्हारे बाबा को नूर जहां में नजर क्या आता है वो मुझे धनकोड का नवाब बनाना चाहते हैं ये भी हो सकता है नूर जहां से शादी करने के बाद धनकोड का नवाब बनने के बाद मैं तुम से भी शादी कर लूँ नहीं ऐसा नहीं हो सकता मैं अपनी मुहबबत में किसी और को शेरीक नहीं कर सकती है हाँ मुहबबत मैंने तुम से ही की है सुफिया वो तो मेरी मजबूरी है अच्छा चलो ठीक है लेकिन पहली शादी तुम्हें मुझ से करनी होगी चलो यह भी मान लेते हैं मगर हमारी यह शादी खूफिया होगी नहीं आयास नहीं मैं खूफिया शादी नहीं करूँ बीपी ची यह मेरे घरबाल है क्या नाम है इंदाद अली इंदाद अली आज से तुम वैसे ही रहा करोगी जैसा के तुम मेरे बाबा के साथ रहते थे जी बीपी जी पर मेरी एक खुआश है अगर आप मुझे इजाज़त दें तो मैं कुछ जोर करना चाहता हूँ क्या करना चाहते हैं इंदाद अली मुझे तब तक चैन नहीं आएगा जब तक मैं अपने मालक के खून का कर्ज ना चुका ले आप मुझे नवाब सिकंदर हैात को कतल करने की इजाज़त दें इजाज़त है और इस मकसद के लिए तुम्हें जितनी भी रकम दिरकार हो नजिया से लिए लो मैंनों तक आगाए हो भूंदों में ढलते पानी पानी रे चलते पानी पानी रे चलते पानी तक आगाए हो भूंदों में ढलते पानी पानी रे चलते पानी पानी रे चलते पानी सलाम एक्राम बाबू गुलू बैठो एक्राम बाबू तुम्हारी जिन्देगी खत्रे में है चोड़ गुलू जिसने लिखी रशने आई जानी है मैं डर्डर के मरने के काईल नहीं है यह तुम्हें बड़ा च्छपी है इससे अपने पास रखा कर आज मैं बहुत परिशान हो गुलू क्यों चल चोड़ तु कोई अपना अच्छा संगीच सुना तो क्या मैं पहले अच्छे वीर नहीं सुना था चल सुनाना लो फिर सुना अख्या दे दर बदना कर तू हो सकदे ओ आवे जित्थे वी हिल्क रावन ने साझे प्रीत देखो ठे अपकुणे पास हाद ना कर तूं हो सकदे ओ आवे अखिया देदर बांद ना कर तूं हो सकदे ओ आवे वाह क्या दर्द है तुम्हारी आवाज में वह प्रिशान क्यों है पता नहीं फिर भी ऐसा लगता है जैसे मेरी जिन्दगी में शामें आ गई है और मैं तो किसी के सामने रोग भी नहीं सकता अल्द पर भुलोसा राख उसके दर्बार में देर है अंधेर नहीं है जला नहूं ठीक आते हो अच्छा तू ऐसा कर अपना कुश्य है अच्छा सुन आज लिखा है ऐसा तूटा हूँ कि अब दर्जे है कल किसी आंका अच्छा तूम कहां चले गए थे बताए वेना तूम पता भी है कितनी परेशान हो गई थी आँ बेटो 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 ऐसे ही बस गोमने घर में चला गया था तो इसमें परेशानी की क्या वाद है और तूम्हारा फॉन भी बन था आँ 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 बैटली खतम हो गई इसकी आयास तुम जानते हो ना बाबर की गुम्शुद्गी की वज़ा से मैं बहुत परेशान हूँ मुझे लगता है नवाब से कंदर है आतने बाबर को कतल करवा के उसकी लाश को गयाब कर दिये क्या लेकिन वो तो नूर जहां को कतल करवाना चाहता था ना वो नूर जहां के साथ साथ हर शखस को कतल करवा देगा जिससे नूर जहां की शादी हो सकती है ऐसा क्यों है आदे दन्गोड की मालकन है नूर जहां वो चाहता है नूर जहां मर जाए या उसकी शादी उसके बेटे के साथ हो जाए इस विरासत में नाचाने कितनी ओर्तों के जिंदगें बर्बार की कितनी कतल हुई और नाचाने कितनी की शादी ना हो सकी यह बहुत सित्म की बात है यही दुनिया है और यही इस दुनिया का रिवाज मेरा बाप बिचाता है कि मेरी शादी नूर जहां के साथ हो जाए वो जाइदाद की वज़ा से पर नूर जहां है यक्या उसमें पत्थर की ओरफ लगती है वो मुझे तो खुद ऐसा लगता है जैसे उसके सीने में दिल नहीं पत्थर रखा हो तुम्हें पता है तान्याल ने मुझे बताया कि उसे तो पाबर की गुम होने के भी कोई दुक नहीं इसके चेहरे पर तो मलाल तक दिखाई नहीं देता था धनकोट की ओरते हैं ऐसी ही होती है एए कि पर बैठ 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 बाबा बाप से मेरा रिष्टा मजबूत होने जा रहे इस मेरे सर पर हाथ रखते हैं झाल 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 हलो मैं नूर जहां बोल रहे हूँ जी नूर जहां कैसी है आप मुझे खुशी है कि आपने मुझे याद रखा तुम किस दिन चक्कर लगाओ हमारी तरफ मुलकात होनी चाहिए जी जरूर यसे आप भी किस दिन चक्कर लगाए है ना हाँ जरूर मैं किसी भी वक्त चक्कर लगा दूँगी और हाँ ये अपने मिस्टर आयाद को जरा काबू में रख रहे हैं आया था मेरी तरफ अपने बाप के कहने पर और यकीनन तुम से छुपकर आया होगा वरना तुम साथ जरूर ही ते इसका बाप बहुत ही खड़िया इनसान है वह तुम्हारा अंदाजा बिल्कुल दुरूस था लेकिन आयाद अच्छा लड़का है और तुम्हारे साथ अब इनसान को मौत भी तो आ सकती है अच्छा नूचहां ये बताएं कि आप मेरे घर का बार रहे हैं ना किसी भी वक्त चक्र लगाती है तुम्हारी तरफ अच्छे अला आपस से नवाबा मैं बच्पन से आपकी बाते सुनता रहा हूं और मुझे लगता है कि मेरे अंदर जो तब्दीली वाकिय हुई है उसमें आपकी बातों का बहुत अमल बखल है मैं चाहता हूँ आप मुझे और मश्वरे भी दे जोटे नवाबा मैं क्या और मेरे अवकात क्या अभी आपने मुझे से कहा तो मेरी कपकपी में और अदाफा हो गया आप हमारे बजर्ग हैं हमारे दादा पर दादा को देखा है आपने क्या वो भी बाबा जैसे थे नहीं नहीं चोटे नवाब वो तो लोगों को बहुत खयार रखते थे हाँ नवाब साहब के दादा नवाब साहब जैसे ही थे बढ़ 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 मैं धनकोट को एक फलाही रियासत बनाना चाहता हूं जहां हर शक्स को उसके काम की इतनी वजरत मिले कि वो अच्छी जिंदगी गुजार सके उसके पास खाने के लिए खाना हो पहने के लिए कपड़े हो रहने के लिए मकान हो तमाम लोगों के इलाज के जिम्मेदारी रियासत पर हो चोटे नवाब खाब तो बहुत खुरसूरत है लेकिन इसकी ताबीर में बहुत गहरी गहरी खाईया हैं अल्ला आपको कामचाब करें देनों तक आगाए हो भूंदों में ढलते पानी पानी रिचलते पानी पानी रिचलते पानी पानी र्चलते पानी रिचलते पानी आयास नजर नहीं आरा वो कल राट को ही धनकोट जा चुका है ये पैगाम देके कि उसे कोई एमर्जनसी है मैं जानती हूँ कि उसे क्या एमर्जनसी थी क्या एमर्जनसी है उसके बाबा की जान खत्रे में है मुझा तरसल मैं उसके पीछे धनकोट जाना चाहते हूँ हाँ तुम्हें जरूर जाना चाहिए एक मुहबद करने वाली लड़की को किसी भी मुश्किल में अपने महभूब के साथ होना चाहिए कहो तो रहनुमाई के लिए दो आदमी साथ भी तो नो थांक्स एक्चुली धनकोट का निया DSP मेरा कजन है अच्छा आप ये सब बाते छूड़ें मैं आपसे एक बात पूछना चाह रहे थी बाबर का कुछ पता चला देखिए अक्तरमी साथ आप एक करवरी आदमी है और आपके लिए मुनासिक नहीं है कि आप लोगों के खानदानी मसाहिल का इस्सा बने मेरी माने अपना फाइदा लें और लग हो जाएं मुझे पता है लॉप सकंदर मुझे अलफुका फटा दे सकता है लेकिन मेरी आँखों के सामदे नौाब सॉलत याद का चेहरा आजाता है सरची क्या बात करते हैं करवरी आदमी इतने चज़बाती नहीं हुआ करते हैं मैं सोचता हूँ आखर मुझे भी तो मर्दे है और मर्दे के बाद मैं नौाब सॉलत याद को कर शेपना चेहरा निकाँगा बगता है आपके कवा मुझमिल होगी हैं नहीं याद अब यह नासर में इतना है और मेरा मसला सिर्फ नौाब सॉलत याद है लेकिन वो तो मर्द चुका है लेकिन बेटी तो उसकी जिन्दा है मैं बड़ी उमीद देखिया है आपके पास तो आप सिकंदर से कहना कि अक्तर हमी हाद चीज़ फराद कर सकते हैं लेकिन किसी की जिन्दगी नहीं मैं आपके जिन्दगी नहीं राद कर दो दो आपके जिन्दग्त झाल प्रूङब धाल झाल मैं झाल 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 प्रूण झाल झाल सलाम चोटे मालिक हाँ बाबा बेठो और सुनो ये आइंदा मुझे मालिक नहीं कहना सिर्फ आमिर हयात कहना है क्योंकि मालिक तो सिर्फ अल्ला की जात है मैंने गीत लिखा है लोगों के उट खड़े होने के लिए जल्म के खिलाफ जी तो मैं यहां से गुजरा था मैंने को आपको सुनाता जाओ हाँ हाँ जरूर सुना जर लिख गुल्लू दे एह ओजिया पेच्वे आणे पढ़ने जानु मांदाओं सब कुछ बेच दे कि ताम इच गुलू दे दे हो जिया पैच ले दे हो जई दे कोई एक ख्यान धीर ले लुट ले तु जाल मादी सारी जगीर वे सच यक्य जूठ सरा हो जाए है चुए कि ताम इच गुलू दे दे हो जिया पैच ले कि ताम इच गुलू दे हो जिया पैच ले खाथ बहुत अबर्दस बहुत अच्छा मुझे पहले भी किसी ने तुम्हारे गाना सुनाया था बहुत अच्छा है वो भी कराया करो कौन सा? ओ रबा एको जया कर रबा एको जया कर बिलकुत जरूर वो भी मैं अब दुबारा फिर गाऊ उना बो मुझे यकीन है के दो चार दिनों में हमें कोई खुश्खबरी मिले है मुझे नहीं लगता कि वो कमजोर सा शूटर जुआस कंदर रियाक कमादिन कामिया बुझेगा सिर्फ उसी को नहीं भीजा इस मकसद के लिए वहां दो पार्टियां और भी काम करें वो कौन है एक मेरा जान साथ जो अपनी जान पर खेल कर हर सूरत नवाब सिकंदर हयाब को कतल करने की कोशिश करेंगा और दूसरी आपके दोस्त रतास का बीटा आयास का बाप अरबास का वो नवाब सिकंदर को क्यो कतर करना चाते है क्योंकि वो बाबा के कतल का चिशम दीद गवा है और उसने नवाब सिकंदर हयाब को ब्लैक मिल करने की कोशिश में अपने बेटे आयास खान के लिए नेरा रिष्टा भी मांगा जिस पर उसने दोनों बाप बेटे को कतल करने का हुक्म जारे कर दे रहाए सो दोनों तरफ से एक दुस्टे को कतल करने की कोशिश चारे अगर ये लोग नवाब सिकंदर को कतल करने में कामिया हो गए तो क्या तुम आयास से शादी कर लोगे नहीं मेरा किसी से शादी करना मतलब उसको धन कोट स्टेट का मालिक बना दे और मैं ये फैसला इतनी असानी से कैसे कर सकती सरकार ये लेक की आप से मिलना चाहती है ठीक है जाय तू मुझे मलंक बाबा ने आपकी तरफ भीजा है जी बताईए मैं ऀम सबताईए के अबने कर सकती ये के बास होई भला मुझे नहीं मालूब मलंक बाबा ने मुझे आपके पास क्यों भेजा आप किस वक्सद के लिए गई थी उनके पास बच्पन में मेरे माँ बाप मर गए थे बस ये समझ ले मलंग बाबा ने मुझे पाला क्या ना मैं आपकर मलंग बाबा की दुआ हूँ यारू जी सरकार इनने चोटी मालकन की कबरे में ठहरा दो बेतर सरकार वाँ कपड़े हैं रेवर है आप कुछ भी इस्तमाल कर सकती है मैं मलंग बाबा की जदद के बगए किसी भी चीज़ को हाथ नहीं लगा सकती अगर मलंग बाबा ने आपको कुछ बताए बगएर यहां भेजा है तो यह समझ लें कि उनकी तरफ से आपको हर बात की जदद है यहां रूप ले जोगे ला चले देए हुआ महमद तुम्हारा जाए ख्याल है कि अगर मैं आमल हुआ से बात करूँ तो क्या वो अपने बात का खलाफ लूजागा साथ देन को त्यार जाएगा उसने जी हर मोड पर पूरा पूरा फादिया हमारा पहले भी लेकिन मुझे उसकी मदद की कोई ज़रूर नहीं नहीं हुआ हुआ में मुद का ख्याल है कि जो दुश्मन का दुश्मन होता है यो दोस्त होता है असल में वो भी मुझसे शादी करना चाहते है जोटी मालकम अब बजल चुका है वो तो कोशिच कर रहा है कि तुश्मन कोट को तबाह कर दिया जाए यो लोगों को बगावर की तरह माय कर रहा है पिर तो वो मेरे लिए नवाब सिकंदर है आप से भी ज्यादा ख़तरनात है वो रवटी आप कुछ कहना चाह रही हो मुझसे जी बाबा मजे आप से बहुत जरूरी बात करनी है मेरी बेटी हो कहो कहो क्या कहना बाबा वो मैं इकराम के लिए सामली का हाथ मांगना चाह रही हूं आप से किस हैसियत से उसके दोस्त की हैसियत से क्या बाब इकराम के घरवले नहीं है बहें उसकी एक बुजर्ब मा है और वो यह सुनकर बहुत खुश होगी आप आप आज शे एकराम को कहूं कि वो शाथ वाले घर में चला जाए पिर उसका यहां रहना तो मायूब लगे ना जी बाबा ना आज यह उसे दूसरे घर में शिप्ट कर दूंगी आपकी कभी सामली से इस बारे में बात हुए जी बाबा मेरी सामली से बात हुए लेकिन अगर आप खुद एक बार बात करें तो मुनासिब होगा बटा मैं तो अक्सर सामली की शादी के बारे में सोचता रहता हुए चला अच्छा है सामली और इसमत उल्ला दोनों की इकटे शादी हो जाएगी नई बाबा पहले हम सामली और इक्राम की शादी करवाएं चला जैसा तुम चाहा हूँ चला भी मैं आपको आपके नहे गर तक छोड़ा हूँ लेकि बेटा याद रखना ये कर भी आपका है मैं आपकी महपतों को कैसे भूल सकती हूँ आपको अब भी हर मामले में मेरे रहनुमाई करनी होगी थोड़ा सापने इंतकाम की आपको कंट्रोल कर दे के कुशिश करो बाकि तुम मार्शला हुद बुरी जहीन हो हर मामले को बोचल समझ लेती है मेरा इंतकाम सिर्फ नवाप सिकंदर हया तक महदूर है और इसके रास्ते में जो भी आएगा मुझे मजबूरन उसे रांदना पड़ाए ये क्यों नमा किकाने है मौत की दुकाने कहती है ये चताने सदियों की दासताने हर संग पर बनी है एक जल्म के निशानी पानी रे चलते पानी पानी रे चलते पानी पानी रे चलते पानी मेरा कभी न नहरे सुसराल मेरा पथर माबाप मेरे कबरे वीरानिया मेरा घर मैं हूँ बगर चपू कष्टी के जिन्दगानी पानी रे चलते पानी पानी रे चलते पानी चलते पानी